गाइस अभी मैं आपको OB46 के चेंजेस बताऊंगा, एडवांस सर्वर पे कैसे रजिस्टर करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। OB46 update के बाद काफ़ी कुछ नया नया चेंज होने वाला, मस्त मस्त चेंजेस आएंगे, जैसे कि लॉबी नहीं आने वाली है, नया CHARACTER आने वाला है, नए नए इमोट गेम्स के अंदर आने वाले, तो बहुत कुछ है जो कि अभी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। तो वीडियो को फटाफट से एक लाइक कर दो, अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर डाल देना, क्योंकि जितने भी आने वाले और भी चेंजेस होंगे वो मैं आप लोग को अभी बताता जाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर अभी एक पोस्टर रिलीज हुआ है जहाँ पर pre registration advance server opening यहाँ पर दिखाया है। एंड यहाँ पर एक नया CHARACTER है जो कि एक फीमेल CHARACTER होने वाला है और ये एक्टिव एबिलिटी के साथ आएगा, साथ में एक गन स्किन भी है। तो चलो इस CHARACTER के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो CHARACTER है इसका नेम तो रिवील नहीं हुआ है, लेकिन हाँ लुक रिवील हो गया। लुक देखने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। एंड ये एक्टिव एबिलिटी के साथ आएगा, मतलब इसमें बटन प्रेस करोगे तब ये काम करेगा। और ये हैकर एबिलिटी है भाई, मतलब ये पहले भी एडवांस सर्वर के अंदर आया था मिस्ट्री CHARACTER के नाम से। एंड अभी यहाँ पर देख सकते हो कि ये इस टाइप का इसका एबिलिटी रहेगा, जहाँ पर भी एनिमी होंगे वो आपको लोकेशन बता देगा एंड आप इसके आर पार भी देख पाओगे, ठीक है। एंड ये एक्टिव एबिलिटी रहेगा, बटन प्रेस करोगे तो काम करेगा, उसके बाद थोड़ी देर के बाद रिचार्ज हो जाएगा। तो यार ये काफ़ी यार खतरनाक लगा यार, मतलब जो एम बॉट होता है, मतलब जो लोकेशन हैक होता है ना, उस टाइप का देखने को लगा मेरे को शुरू में। मुझे लगा शुरू में हैक है, लेकिन भाई ये CHARACTER है, ये CHARACTER अभी गेम के अंदर आएगा, एडवांस सर्वर के अंदर आ चुका है। अभी चलो मैं आपको दूसरा चेंजेस बताऊंगा। दूसरा यहाँ पर एक नया गन स्किन आने वाला है जिसका नाम रहेगा सेनजाटा। शायद ये शॉर्ट गन लग रहा है, मेरे को भी ये शॉर्ट गन लग रहा है, आप लोग मेरे को बताओ आपको क्या देखने में लग रहा है। वैसे गेम के अंदर तीन चार शॉर्ट गन ऑलरेडी पड़े हुए, शॉर्ट गन की तो ज़रूरत है नहीं, लेकिन हाँ इसके काफ़ी अच्छे खासे मतलब हो सकता है। जैसे कि दो दो गोली वाली शॉर्ट गन है उसमें उसका डैमेज ज़्यादा होता है, मैक्स सेवन में मैगजीन ज़्यादा होता है, और जो एम टेन होता है उसमें मैगजीन ज़्यादा होता है लेकिन उसका रेट ऑफ फायर कम होता है। तो हो सकता है कि इन तीनों की कमियों को मतलब आ, कम करके, मतलब होता है ना, उन तीनों को मिला के इस टाइप का एक बना सकते हैं, ठीक है ये लोग गन। तो अभी मैं यहाँ पर बात करते हैं हमारी लॉबी क्या चेंज होने वाली है। तो यहाँ पर एक पोस्टर रिलीज हुआ है, जिस पोस्टर के अंदर गाइस आप लोग देख सकते हो कि बाहर के सर्वर का पोस्टर है, जहाँ पर वो लोगों से सर्वे मांगा है कि आप लोग किस टाइप का लॉबी देखना चाहते हो। आप लोग को पता है कि बीच में हम लोग को पैक वैक कर दिया था ना, वो वाला लॉबी वो घटिया था, अभी चेंज कर दिया सेवन एनिवर्सरी पे, अभी दोबारा से चेंज हो सकता है। तो कौन कौन से लॉबी वगैरह आएंगे चलो वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये जो चारों लॉबी है ना, एक एक करके जितना मेरे पास क्लिप मिला वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहला का जो लॉबी आप लोग देख रहे हो ये free fire का ओल्डेस्ट लॉबी है। यहाँ पर देख सकते हो पहले जो हम लोग का एडम हुआ करता था वो एडम है, एंड थोड़ा सा लो क्वालिटी का लग रहा है, ठीक है। लेकिन ये वाला जो है ना, इसका सबसे कम ही चांस मेरे को लग रहा है कि इस टाइप का लॉबी को ऐड करेंगे, क्योंकि यह कुछ ज़्यादा ही पुराना हो गया है। मतलब जो हम लोग का लॉबी आएगा ना वो थोड़ा सा इसमें एडवांसमेंट करके देंगे, ये भी दे सकते हैं, लेकिन आप लोग को लगेगा ही नहीं कि भाई ये वाला है लॉबी, लेकिन ऐसे यही होगा, ठीक है, इस टाइप का हो सकता है। तो ये मेरे को लगा। उसके बाद गाइस दूसरा मैं आप लोग को दिखाया था कि दूसरा कौन सा लॉबी जो है उसका निकला हुआ है।
यहाँ पर गाइस देख सकते हो इसका सबसे ज़्यादा मेरे को चांस लग रहा है। ये गाइस फुटबॉल का है, ठीक है। इसमें क्या रहता है कि बीच में एक फुटबॉल बना रहता है, अगर हम लोग जाके उसमें टच करेंगे तो हम लोग भी फुटबॉल बन जाएंगे एंड लॉबी में घूमेंगे। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लॉबी था, इसमें हम लोग बोर नहीं होते थे। आप लोगों ने ये वाला लॉबी देखा होगा अगर आप लोग ओल्ड प्लेयर हो गए तो। मैं तो ओल्ड प्लेयर हूँ तो ये वाला मैंने देखा है, ठीक है। आप लोग कब से गेम खेलो आप लोग ये भी मेरे को कॉमेंट करके बताओ। 2019 या 20 का ये वाला शायद लॉबी मेरे को याद है जहाँ तक लग रहा है, ठीक है। तो ये गाइज मैंने आप लोग को दिखा दिया, इसके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं। एंड एक मतलब विंटर वाला भी है, ठीक है। ये लोग ने सर्वे के अंदर डाला है, लेकिन मेरे को लगता है कि जो फुटबॉल वाला है ना उसी में ज़्यादा वोट आएगा बाहर के सर्वर के अंदर। अभी तो हमारे सर्वर के अंदर इसका वोटिंग आया नहीं था। तो चलो अभी मैं आप लोग को लास्ट वाला लॉबी दिखा देता हूँ कि लास्ट वाला लॉबी जो रहेगा वो दिखने में कैसा रहेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये स्नोफॉल वाला लॉबी है, ये भी थोड़ा सा पुराना ही लॉबी है। एंड ये भाई मेरे को यादें ताज़ा हो जाती है इस टाइप का जो लॉबी वगैरह देखता हूँ ना, तो इस टाइप का भी लॉबी जो है वो आ सकता है। सर्वे ये लोग ने मांगा है तो भाई हाँ लॉबी तो चेंज ये लोग करेंगे। तो हाँ ये वाला जो लॉबी है गाइज ये भी आप लोग को देखने को मिल सकता है। चलो अभी नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले चलो बताया था कि एडवांस सर्वर पे कैसे रजिस्टर करना है, कैसे की यूज़ करना है, कैसे की निकालना है। लोगों को समझ में नहीं आ रहा भाई, बहुत कंफ्यूज है लोग और प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं। मेरा एक फ्रेंड भी फंसा हुआ था, लेकिन मैंने उस लोग को सही से तरीके से समझाया तो उसको समझ में आ गया। अगर आप भी ऐसे ओपन करते हो वेबसाइट एडवांस सर्वर का लिखा हुआ था sorry the advance server is not available for this reason, तो इसको कैसे सॉल्व करना है एकदम सिंपल तरीके से समझाता हूँ। देखो आप लोग को इंडियन सर्वर से नहीं करना है, आप लोग को अपना सर्वर चेंज करना है, वीपीएन का यूज़ करना है। वीपीएन का नाम है साइफन वीपीएन, प्ले स्टोर पे जाके सर्च कर लेना, यहाँ से डाउनलोड कर लेना। अगर नहीं मिलता तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आप लोग को मिल जाएगा। उसके बाद कोई भी दूसरी कंट्री का आप लोग को यहाँ पर वो सिलेक्ट कर लेना, यहाँ पर लोकेशन। उसके बाद इस पर स्टार्ट पे क्लिक कर देना। कोई सा भी वीपीएन आप लोग यूज़ कर सकते हो, मैं पर्सनली इसको यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर जैसे स्टार्ट कर देते हो वीपीएन कनेक्ट हो जाएगा। वीपीएन कनेक्ट करने के बाद दो सिंपल सा काम करना है। अगर आपके पास आईडी नहीं है तो पहले तो आईडी क्रिएट कर लो गूगल वगैरह से। वीपीएन कनेक्ट करने के बाद एक आईडी को क्रिएट कर लेना, उसके बाद उसी आईडी से गाइस आप लोग को लॉगिन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर लॉगिन विद गूगल पे यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ क्योंकि मैंने एक ऑलरेडी बाहर के सर्वर की आईडी बना ली थी, आपने नहीं बनाया तो बना लेना, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस क्या करता हूँ कि देखो मैं आप लोग को पहले दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम करता है। आप लोग को इंडियन सर्वर की आईडी को लॉगिन नहीं करना है, बाहर के सर्वर की आईडी को लॉगिन करना है। तो यहाँ पर मेरे पास एक बाहर के सर्वर की आईडी ऑलरेडी मैंने क्रिएट करके रखी थी, तो इसको गाइस यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद क्या होता है कि काफ़ी बंदों को ना की नहीं मिलता तो वो लोग बैक कर देते हैं, तो ये वाली गलती आप लोग मत करना। जैसे कि देखो यहाँ पर मैं लॉगिन किया ना, यहाँ पर एक एक्टिव ईमेल डाल देना, ठीक है। सबसे शुरू में कुछ भी डाल देना, बस लास्ट में डॉट कॉम होना चाहिए। इतना लिखने के बाद आप लोग को ज्वाइन पे क्लिक करना है। ज्वाइन पे क्लिक करने के बाद सीधा आप लोग को नहीं आता है, ठीक है, कोड आप लोग को एक बार रिफ्रेश करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखो मैंने रिफ्रेश किया तो मेरा यहाँ पर कोड आ गया। अभी ये जो कोड है ना यहाँ पर ये सोलह तारीख को आने वाला है एडवांस सर्वर, तो अभी यहाँ पर रिलीज़ नहीं हुआ। तो जब ये आएगा ना उसके एक दो दिन पहले ही मैं आप लोग को एडवांस सर्वर का एपीके दे दूंगा, तो उससे आप लोग गाइस खेल सकते हो, एडवांस सर्वर टाइम से पहले खेल सकते हो। तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है कि सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे डाल के रखना है, जैसे आएगा तुम्हारा भाई सबसे पहले बताता है, ठीक है। तो चलो अभी हम लोग ना नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं कि नेक्स्ट कौन सा अपडेट है। ये वाला अपडेट मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। बरमूडा के अंदर अभी आपको हुक गन देखने को मिलेगा। हो सकता है शुरू शुरू में अभी ये लोग क्लासिक मैच के अंदर ऐड करें, फिलहाल एडवांस सर्वर के अंदर ये लोग ने ऐड कर दिया है। तो कालाहारी काफ़ी बंदे जो हुक गन के लिए खेलते थे ना, उनको अब मज़ा आने वाला है भाई। हो सकता है कि रैंक मैच के अंदर भी आ जाए, लेकिन अगर गेम अनफेयर रहेगा तो भाई ये लोग फिर हटा भी देंगे। तो अभी जब यहाँ पर बरमूडा के अंदर आएगा ना, तो हम लोग ऐसा ऐसा लोकेशन डिस्कवर करेंगे जो कि हम लोग पहले डिस्कवर नहीं कर पाए थे, क्योंकि मतलब हर जगह ऊपर थोड़ी ना हम लोग चढ़ सकते हैं, लेकिन हुक गन की सहायता से हम लोग हर जगह।